मित्रों, कई लोगों का डेट के लेकर कंफ्यूजन होता है, प्रश्न करते हैं, डेट की जानकारी के लिए अपनी मासिक डेट की तारीख बताते हैं। देखिए, एक तरह तो सभी को डेट के हिसाब से गर्भधारण के दिन समय सभी को बताना संभव नहीं होता है। एक दो लोग, तीन लोग हों तो बता दिया जाए, लेकिन सभी को डेट जानकारी देना संभव नहीं हो पाता है। और डेट निकालना कोई बड़ी बात नहीं होती, कोई मुश्किल कार्य नहीं होता है। आप स्वयं चाहें तो अपनी मासिक डेट के हिसाब से गर्भधारण के दिन निकाल सकते हैं। और कैसे निकालना है इसका तरीका हम आपको बता दे रहे हैं। थोड़ा सा आपको बुद्धि लगानी पड़ती है और अगर आप ये बुद्धि नहीं लगा सकते हैं, आपको चाहिए कि हम आपको डेट निकाल कर दें, तो उसके लिए आप व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करिए और डेट की जानकारी के साथ हम आपको डेट के अनुसार सभी गर्भधारण के दिन समय मुख्य जो तरीका होता है कंसीव करने का, वो भी सभी कुछ आपको बताते हैं। और इसके लिए आपको थोड़ी सी फीस जमा करनी होती है और आप नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। और सिर्फ इस नंबर पर आपको संपर्क करना होता है और इस पर आप फीस नहीं जमा करें, सिर्फ आप संपर्क करिए। इस नंबर पर आप संपर्क करेंगे, मासिक डेट की तारीख और समय लिखकर आप मैसेज करेंगे तो आपको फीस जमा करने का नंबर हम देते हैं। तो उस पर आप डेट के हिसाब से सभी गर्भधारण के दिन समय निकाल सकते हैं और खुद चाहें तो आप निकालें, इसका तरीका हम आपको बता रहे हैं। और देखिए, एक चीज़ ये यहाँ देखा जाता है कि जो योग और नक्षत्र होते हैं, तो आप यहाँ देख रहे हैं ग्यारह नक्षत्र ग्यारह योग। तो जैसे किसी डेट की तारीख में, डेट में भी अगर आपकी ये योग नक्षत्र आ रहे हैं तो वो डेट की तारीख सबसे अच्छी मानी जाती है, यानी पीरियड डेट की तारीख प्रभावशाली हो जाती है। दूसरी बात कि रिलेशन का जो दिन आपका बनता है, उस रिलेशन के दिन में ये दोनों चीज़ें अगर एक साथ बन रही हों उन दिनों में, तो वो जैसे उस तारीख में घनिष्ठा नक्षत्र शूल योग या रोहिणी नक्षत्र वृद्धि योग, पुनर्वस नक्षत्र हर्षण योग, चित्रा नक्षत्र प्रीति योग, स्वाति नक्षत्र आयुष्मान योग, यानी ये दोनों एक साथ हों तो वो तारीख अच्छी बन जाती है। जैसे पाँच दिन अगर आपका बन रहा है, पाँच छः दिन, तो पाँचों या छः दिन में आपको दो या तीन दिन अगर इन दोनों के युक्ति एक साथ बन रही है नक्षत्र योग की, तो वो दिन भी अच्छा बन जाता है। सभी दिन में होना ज़रूरी नहीं है, दो या तीन दिन ही मिल जाए आपको तो सबसे अच्छा होता है, क्योंकि देखिए रिलेशन एक या दो दिन से ही गर्भ रुकता है। ज़रूरी नहीं कि पाँच छः दिन रिलेशन किया जाए तभी गर्भ बने, एक या दो दिन का ही रिलेशन आपके गर्भ को रोक देता है। और यहाँ हम आपको एक तरीका बता दें, जैसे पहले आप उदाहरण के तौर से मान लीजिए कि किसी की डेट चौदह फरवरी को आई, हम चौदह फरवरी की डेट के हिसाब से आपको जानकारी देंगे। और जिनकी डेट चौदह फरवरी की होगी तो उनके लिए जो बता रहे हैं वो उसमें हिसाब से आप कंसीव भी कर सकते हैं। तो चौदह फरवरी को आपको डेट आई है, ये चौदह तारीख फरवरी की हो गई। अब इसमें पहले आपको देखना है कि ये पहला दिन आपका हो गया, यानी ये पहला दिन आपको हो गया। अब इसको जोड़ कर लेकर चलिए, जैसे पंद्रह तारीख आप लिख लीजिए, उसके बाद सोलह तारीख, सत्रह तारीख, और इसके बाद 18 तारीख, 19 तारीख, 20 तारीख, यहाँ फिर आपको 21 तारीख, 22 तारीख, 23 तारीख, 24 तारीख, 25 तारीख, 26 तारीख। हम पूरा डेट आपका लिख ले रहे हैं यहाँ पर, जिससे आप समझ लें आसानी होगी आपको। और 28 तारीख, हम सभी तारीखों को लिख ले रहे हैं। 29 तारीख, 30 तारीख, और इसके सॉरी माफ़ करिएगा, ये फरवरी का महीना है तो अट्ठाईस के बाद एक तारीख आएगी, यानी एक मार्च होगा। आ, हम भूल गए थे आपको। और यहाँ आपको अब सिर्फ ये देखना है कि चौदह से आपका डेट आया है। अब इसको लेकर जोड़िए आप, एक दो तीन चार पाँच छः, उन्नीस तारीख आपका छठवां दिन हो गया। अब ये दिन आपको कंसीव का पहला दिन है, यानी छठवां दिन, इस दिन से आपको कंसीव करना शुरू करना है। अब इसके बाद आपको ये देखना है इसमें कि इस उन्नीस तारीख में जैसे पूर्णमासी, अमावस्या, शनिवार, मंगलवार का दिन तो नहीं है। देखिए शनिवार और मंगलवार के दिन भी कुछ होते हैं कंसीव के लिए, जैसे योग, ये योग होता है, कुछ लोग योग पूछते हैं क्या है, ये योग है, ये बदलते हैं, तिथि के हिसाब से योग का परिवर्तन होता है। तो जैसे योग ये बदल गया, दूसरा योग आ गया, तो तिथि भी आपकी बदल गई, यानी वो दिन का प्रभाव जो है मंगलवार या शनिवार का दिन का प्रभाव खत्म हो जाता है। और अक्सर ये रात्रि ग्यारह बजे के बाद बदल जाते हैं। तो जैसे मंगलवार के दिन में अगर योग बदल गया है तो आप रात ग्यारह, साढ़े ग्यारह के बीच से दो के बीच इस दिन भी, शनिवार के दिन भी कंसीव कर सकते हैं। और नहीं बदलता है उस दिन तो फिर मंगलवार शनिवार को दिन को आपको छोड़ देना चाहिए। अब यहाँ हम उन्नीस तारीख को पहला दिन मान लेंगे, तो आप इस दिन कंसीव करें और इस दिन में आप गर्भधारण आप कर सकते हैं। लेकिन इस दिन का जो समय आपका बनेगा वो दिन के ही रहेगा, क्योंकि रात्रि में अमावस्या लग जाएगी, तो आप दिन में कंसीव कर सकते हैं बारह से दो के बीच का समय, तिथि के हिसाब से आपको बता रहे हैं, ये हमने पहले से देख के रखा है। तो इसके बाद अब आपका जो यहाँ आठवां दिन आएगा, यानी छः हो गया, सात हो गया और आठ हो गया, आठवां दिन आपका इक्कीस तारीख होगा। इक्कीस तारीख सबसे अच्छा दिन रहेगा, पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र रहेगा इसमें, और योग भी प्रभावशाली है, तो इसमें आप कंसीव करिएगा। और इक्कीस तारीख आपका हो गया। इसके बाद आप चलिए तो तेईस तारीख हो जाएगा। तेईस तारीख में भी आप कंसीव कर सकते हैं। तेईस तारीख का दिन उत्तम रहेगा, इस दिन भी आप गर्भ धारण करें। और इसके बाद चौबीस तारीख छोड़ दीजिए आप, पच्चीस तारीख को कंसीव कर सकते हैं। और पच्चीस तारीख वैसे योग अनुसार और नक्षत्र के अनुसार से अच्छी नहीं बन रही है, तो इसमें आप अगर चाहें तो इस तारीख को छोड़ दीजिए।
और आपका 26 तारीख भी छूट जाएगा, यानी जैसे आपका यहाँ से जोड़ेंगे तो छः, आठ, दस और ये आपका बारह हो गया और सत्ताईस तारीख आपका चौदहवां दिन हो जाता है। तो सत्ताईस तारीख को आप कंसीव कर सकते हैं। ये दिन सबसे अच्छा दिन रहेगा। रोहिणी नक्षत्र है और योग नक्षत्र दोनों की युक्ति इस तारीख में बहुत ही सुंदर बन रही है, तो इसमें आप गर्भ धारण कर सकते हैं। समय जो होगा इसमें रात नौ बजकर पैंतीस मिनट से तीन के बीच कंसीव कर सकते हैं। ये तारीख सबसे अच्छी बन रही है सत्ताईस तारीख की, सत्ताईस फरवरी की। और ये देखिए समय जो होता है, वैसे समय तो हम जो तिथि के हिसाब से निकालते हैं, मुहूर्त के हिसाब से, तो सूर्य अस्त के अनुसार निकाला जाता है, यानी सूर्य अस्त की जो घटी पल का समय बनता है तो उसका गणित करके हम जैसे जिनको दे, देते हैं डेट की जानकारी तो उस हिसाब से निकालते हैं। लेकिन अगर आपको इसकी जानकारी नहीं है तो आप 10 बजे से लेकर या 2 के बीच कंसीव कर सकते हैं, 9 से 3 के बीच कंसीव कर सकते हैं। तो आप इसमें मुहूर्त के हिसाब से स्वयं स्वयं समय निकाल सकते हैं। और जैसे तिथि के हिसाब से मुहूर्त समय सभी नहीं जान पाते हैं तो उसके लिए तो देखना पड़ता है। और 27 को आप कंसीव करें, इसके बाद आपका जो सोलहवां दिन होगा वो सोलहवां दिन आपका एक मार्च होगा। एक मार्च यहाँ आप देख रहे हैं, एक मार्च ये आपका सोलहवां दिन जाएगा। और ये भी अद्रा नक्षत्र होगा, तो अद्रा नक्षत्र भी अच्छा माना जाता है अच्छी संतान प्राप्ति के लिए, तो इसमें आप कंसीव कर सकते हैं और योग भी इसमें प्रभावशाली है। अब कुल मिलाकर आपका जैसे आ, समय की बात की जाए तो आ, इसमें समय तो दस पैंतालीस से दो के बीच अच्छा बन रहा है इसमें एक तारीख में। और जैसे अभी पूछें कि सभी पूछते हैं कि आ, जैसे पाँच दिन हुए आपके, एक कृष्ण पक्ष का दिन हुआ, ये उन्नीस तारीख कृष्ण पक्ष था, बाकी सभी दिन शुक्ल पक्ष ही आ रहे हैं, यानी उन्नीस तारीख को अमावस्या रात्रि में लगेगी तो फिर दूसरा दिन से आपका ये बीस तारीख चौबीस घंटे तक अमावस्या रहेगी, तो इक्कीस तारीख से शुक्ल पक्ष शुरू हो जाएगा। तो अभी इसमें इसमें तारीखों में सबसे अच्छे दिन कौन है ये पूछते हैं कि कौन सा दिन सबसे अच्छा बन रहा है। तो यहाँ हम आपको बता दें कि तेईस तारीख सबसे अच्छा दिन आपका रहेगा, तेईस तारीख आपका सबसे अच्छा दिन बन रहा है। उन्नीस तारीख भी ठीक होगी, लेकिन दिन का कंसीव है तो बहुत अच्छा तो नहीं रहेगा। तेईस तारीख अच्छी रहेगी, सत्ताईस तारीख बहुत अच्छी बन रही है और उसके बाद एक मार्च सबसे अच्छा बन रहा है, यानी एक दो तीन दिन भी बहुत ही प्रभावशाली बन रहे हैं गर्भ धारण के लिए और पुत्र योग प्राप्ति के लिए भी अच्छे रहेंगे अगर कंसीव कर सकते हैं आप। और इसके बाद जैसे एक मार्च के बाद अगर आप आगे बढ़ें, सोलहवें दिन के बाद फिर यहाँ अट्ठारहवां दिन, बीसवां दिन, बाईसवां दिन, यानी तीन दिन आपके पास एक्स्ट्रा हैं कंसीव के लिए। जैसे बीच के दिनों में अगर आपको आ, समय अच्छा नहीं मिल रहा है तो आप ये तीन दिन भी आप प्रयोग कर सकते हैं, यानी बीसवें, बाईसवें या अट्ठारहवें, बीसवें, बाईसवें दिन का भी प्रयोग आप कर सकते हैं जिनकी डेट की सर्कल ज़्यादा है, तो उनको आप उनके लिए ये तारीखें भी प्रयोग में उचित होंगी, तो इसके हिसाब से आप कंसीव कर सकते हैं। तो ये साधारण सा एक सिंपल तरीका होता है, आप हिंदी पंचांग के हिसाब से निकाल सकते हैं। अब देखिए थोड़ा सा परिश्रम तो आपको करना पड़ता है कुछ पाने के लिए। अब कुछ लोग ये सोचते हैं कि बहुत परेशान हैं, डेट की जानकारी हमें चाहिए, तो परेशान होने से तो आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे। थोड़ा सा बुद्धि लगाइए तो सब कुछ कर लेंगे। और नहीं चाहते हैं आप करना खुद से, तो आप इस माध्यम से, जैसे हमने शुरू में बताया है कि आप इस माध्यम के हिसाब से आप हमसे डेट की जानकारी ले सकते हैं। हम आपके लिए डेट, अच्छी डेट बनाकर आपको दे सकते हैं, मुहूर्त के हिसाब से, समय, अच्छे नक्षत्र योग की गणना करके जो भी दिन अच्छे बनेंगे वो हम आपको बता देते हैं।